हेलो दोस्तों, welcome back to my channel car crack पर आप सभी का स्वागत है दोस्तों। तो दोस्तों आज हम लोग आप लोगों के लिए लेके आए हैं न्यू HYUNDAI CRETA 2021। तो ये है SX executive black colour, जो कि काफ़ी ज़्यादा शानदार लग रही है। तो आज हम लोग बात करेंगे कि जो कंपनी ने SX जो वेरिएंट है जिसको डिसकंटिन्यू कर दिया, उसके बाद में SX executive को लॉन्च किया है। तो कुछ features है जो उन्होंने ऐड किए हैं, कुछ features इन्होंने जो रिमूव किए हैं। उसके बाद में क्या इसकी प्राइसिंग है, क्या इसके अंदर features हैं जो काफ़ी ज़्यादा इसके वेरिएंट को इन्हेंस करते हैं। तो आज हम सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे, इसका WALK AROUND करेंगे डिटेल से। तो प्लीज़ अगर video पसंद आए तो video को Like Share and Comment ज़रूर करना दोस्तों। तो ये गाड़ी है जो हमने परचेज़ की है गुजरात से बाय रोड, इसको हम लेके आए हैं क्योंकि गुजरात के अंदर टैक्स काफ़ी ज़्यादा कम लगता है ऑन रोड, और राजस्थान में आप सब लोग जानते हो कि रोड टैक्स काफ़ी ज़्यादा हाई है। तो सब चीज़ों के बारे में हम डिटेल से बात करेंगे, तो प्लीज़ video को एंड तक ज़रूर देखना दोस्तों और video को ज़्यादा से ज़्यादा Share करना। तो अब हम बात करेंगे कि ये SX executive black colour है। तो दोस्तों हमारे पास में जो वेरिएंट है तो ये 1.5 लीटर पेट्रोल है और इसकी मैक्सिमम जो पावर है 113 बी एच पी तिरसठ सौ आर पी एम पर, और मैक्सिमम टॉर्क है इसकी एक सौ चवालीस एन एम पैंतालीस सौ आर पी एम पर। और ये आप सब लोग जानते हैं कि बी एस सिक्स इंजन है। तो, तो इसकी dimensions की बात करें हम तो तियालीस सौ एम एम इसकी लेंथ है और विड्थ इसकी सत्रह सौ नब्बे एम एम है और हाइट इसकी सोलह सौ पैंतीस एम एम है। और काफ़ी ज़्यादा जो इसका लुक है वो कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा इसकी पुराने वाली क्रेटा से नई वाली क्रेटा में इसके लुक को काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस किया है, काफ़ी अच्छी डिज़ाइनिंग है इसकी। तो अब चलते हैं इसकी फ्रंट ग्रिल की तरफ और फिर हम बात करेंगे इसके बारे में कंप्लीट एकदम डिटेल से। तो, तो इसकी अगर फ्रंट ग्रिल की हम बात करें तो ये कास्केट ग्रिल है, जो कि आप देख सकते हो कि क्रोम और चारकोल ग्रे के अंदर काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन है इसका। बीच में आपको Hyundai का लोगो मिल जाता है और नीचे इसका ये बम्पर है जिसकी काफ़ी ज़्यादा थोड़ी सी स्पोर्टी टाइप से इसकी डिज़ाइनिंग है, तो आप ये लोग देख सकते हो। और ब्लैक कलर के अंदर गाड़ी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। और अगर मैं साइड में अगर इसकी लाइटिंग के बारे में बात करूं तो आपको ये डी आर एल दिख जाएगी। ऊपर में दो आपको लो बीम और नीचे आपको हाई बीम का ऑप्शन मिल जाएगा। नीचे की अगर मैं बात करूं तो ये आपको यहाँ पे फॉग लैम्प हेलोजन मिल जाएंगे और ये आपको साइड में टर्न इंडिकेटर मिल जाएंगे। तो ये कंप्लीट इसकी फ्रंट से प्रोफाइल है इसकी, जिसमें जो कंपनी है इसकी ग्रिल की वजह से और लाइटिंग वजह से इसके लुक को काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस करती है। अब हम चलेंगे इसके साइड प्रोफाइल पर, फिर हम बात करेंगे कि साइड प्रोफाइल में क्या-क्या चीज़ इसके अंदर दी गई है। तो दोस्तों ये है गाड़ी का साइड प्रोफाइल। तो अब आप देख सकते हो कि ये SX EXECUTIVE है, तो इसके अंदर आपको 17 इंच के टायर मिल जाएंगे विद एलॉय। और इससे अगर आप ऊपर वाले मॉडल में जाओगे SX ऑप्शनल में तो आपको डायमंड कट एलॉय मिलेंगे। और चारों के चारों ही ब्रेक इसके अंदर डिस्क हैं, तो इसके अंदर ड्रम ब्रेक आपको नहीं मिलते हैं। और ये आपको ऑटोमेटिक इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट ORVM मिल जाएगा विद टर्न इंडिकेटर के साथ में। और नीचे की साइड में आपको यहाँ पर इधर पैडल लैम्प का ऑप्शन मिल जाएगा आपको। और इसके अंदर जो आपको डोर हैंडल इसके अंदर आपको बॉडी कलर के अंदर मिलेंगे, जो कि पहले वाली SX के अंदर आपको क्रोम के अंदर दिए जाते थे। और नीचे की आप क्लैडिंग देख सकते हो जो कि ग्रे के अंदर है। और इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो 190 एम एम का है, जो कि ऑफ रोडिंग के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा थोड़ी बहुत हेल्प हो जाएगी। और यहाँ पे इसकी जो रूफ रेल्स है ये भी चारकोल ग्रे के साथ में ब्लैक कॉम्बिनेशन के साथ में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। तो इस तरीके से इसका पूरा ये कंप्लीट साइड प्रोफाइल है, जो कि मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ अच्छे से। तो अभी काफ़ी ज़्यादा गाड़ी थोड़ी सी डस्ट में भरी हुई है, तो आप जानते हो ब्लैक कलर को थोड़ा मेंटेन करना अपने आप में एक बहुत बड़ा टास्क है। तो अब चलते हैं इसके बैक प्रोफाइल की तरफ और वहाँ बात करते हैं कि इसमें क्या-क्या चीज़ें हमको दी गई है। अब आगे हम इसके रियर प्रोफाइल पर, इसका बैक प्रोफाइल तो आप देख सकते हो कि ऊपर की साइड में आपको शार्क फिन एंटीना मिल जाएगा और रूफ रेल्स आपको मिल जाएंगी। और यहाँ पे आपको रियर वाइपर भी दिया गया है, तो ये आप रियर वाइपर देख सकते हो। बीच में Hyundai का लोगो, क्रेटा की बैजिंग, और यहाँ पे आप देख सकते हो कि SX की बैजिंग दी हुई है। और ये इसकी टेल लाइट है और विद रिफ्लेक्टर्स। और नीचे भी आप देख सकते हो कि ये टर्न इंडिकेटर के ऑप्शंस वगैरह आपको दिए हुए हैं। और यहाँ पे नीचे आपको पार्किंग सेंसर मिल जाएंगे। और इस साइड में आपको यहाँ पे कैमरे का ऑप्शन भी दिया गया है। अब SX EXECUTIVE में जो कंसोल है इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर का, वो as, as it is same है जो पुरानी वाले SX के अंदर था, लेकिन इसके अंदर जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है वो कंपनी ने इसके अंदर से रिमूव कर दिया था, तो उसके लिए आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। तो उसके बारे में अभी हम आगे चल के बात करेंगे। तो लेकिन उसके बावजूद भी इसके अंदर आपको सेंसर और कैमरा ज़रूर अवेलेबल करवाया गया है। तो अब चलते हैं इसका boot space हम ओपन करते हैं, फिर देखते हैं बूट के अंदर क्या-क्या चीज़ें हमको मिल जाएगी। तो अब हमने इसका बूट ओपन कर लिया है। तो 433 लीटर का इसका बूट है जो कि काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। और ये आपको यहाँ पे पार्सल ट्रे मिल जाएगी आपको। और यहाँ पे आपको नाइट के लिए आपको छोटा सा लैम्प मिल जाएगा। तो ये इसका बूट है थोड़ा सा सामान वगैरह रखा हुआ है। और ये जो कंपनी ने जो बीच वाला कंसोल है, जो इंफोटेनमेंट सिस्टम का आप देख सकते हो, जो कि कंपनी ने देना बंद कर दिया, तो उसकी जगह सिर्फ और सिर्फ ये नीचे ब्लैक कलर का यही ऑप्शन आता है। और वहाँ पे जो वो आगे आप देख सकते हो कि वो इंफोटेनमेंट सिस्टम है, उसके लिए अलग से आपको चार्जेस देना पड़ता है उसके लिए। तो वो मैं आपको जब हम अंदर इंटीरियर के लिए बात करेंगे तब मैं आपको बताऊंगा। और अगर हम इसके जो रियर टायर की बात करें जो कि, तो ये आप देख सकते हो, ये इसका जो टायर है स्पेयर टायर, ये है 16 इंची का, जो कि एक इंच छोटा है। तो ये SX के अंदर इसका रियर प्रोफाइल है, जो कि आप इजीली देख सकते हो। अब चलते हैं दूसरी साइड से और फिर वहाँ देखते हैं क्या-क्या चीज़ें हमको इजीली मिल जाएगी। तो अब अगर हम बात करें इसके इस साइड की प्रोफाइल से, तो यहाँ पे आपको टैंक का ऑप्शन मिल जाएगा, पेट्रोल टैंक का, जिसमें 50 लीटर का टैंक है ये। और ये इसकी साइड से प्रोफाइल, जो कि ब्लैक और चारकोल ग्रे के साथ में इसके लुक को काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस करती है। तो एक बार मैं आपको फिर से फ्रंट से भी मैं आपको दिखा देता हूँ मैं दोस्तों, तो आप देख सकते हो। तो ऐसा है कि गुजरात से इस गाड़ी को लेने के बाद में जो कि इसकी प्राइसिंग है वो काफ़ी ज़्यादा कम हुई है, क्योंकि SX executive के आने के बाद में ऑलरेडी इसकी प्राइसिंग सत्तर हज़ार रुपये कम हो चुकी थी, जो कि SX को है डिसकंटिन्यू करने के बाद में जो SX executive इन्होंने लॉन्च किया है तो उसकी प्राइसिंग भी इन्होंने थोड़ी बहुत घटा दी। और features वगैरह भी हैं वो, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इंफोटेनमेंट सिस्टम है वो उन्होंने हटा दिया, उसके लिए उन्होंने अलग से ऑप्शन दिया है। लेकिन इन्होंने कुछ features हैं इन्होंने जैसे की के अंदर ऐड किए हैं, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा इन्होंने वेरिएंट ये प्रोवाइड करवाया है, जो कि वैल्यू फॉर मनी है। तो आप जा सकते हो इस वेरिएंट की तरफ। तो अब हम बात करेंगे इसके की के बारे में, फिर हम चलेंगे इसके अंदर इंटीरियर की तरफ। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं इसके की features के बारे में। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन मिल जाएंगे, लॉक, अनलॉक और ये बीच वाला जो बटन है, यहाँ पे पहले पुरानी वाली जो SX थी जिसको डिसकंटिन्यू कर दिया, उसके अंदर यहाँ पे आपको हेडलैम्प का ऑप्शन मिल जाएगा। लेकिन अब एग्जीक्यूटिव के अंदर इन्होंने इंजन का ऑप्शन ऐड कर दिया इन्होंने कि अगर आप चाहते हो कि आपके बैठने से पहले ही गाड़ी जो है वो उसका इंजन चालू हो जाए, स्टार्ट हो जाए, और अगर आपने अंदर से एसी चालू कर रखा है तो आपके बैठने से पहले ही आपका गाड़ी अंदर से एकदम कूल हो चुकी होगी। तो इसको अगर आप थोड़ी देर प्रेस करके रखोगे तो आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। और ये जो लास्ट वाला बटन है ये boot space के लिए अगर इसको थोड़ी देर आप होल्ड करके रखोगे, प्रेस करके रखोगे, तो आपका जो boot space है वो आपका ओपन हो जाएगा। तब चलते हैं गाड़ी के अंदर की तरफ इंटीरियर में, तो वहाँ हम बात करते हैं कि क्या-क्या features हमको दिए गए हैं। तो चलते हैं गाड़ी के इंटीरियर में।
अब चलता है गाड़ी के इंटीरियर की तरफ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे ये कीलेस एंट्री दी हुई है विद सेंसर। अगर ये को पैसेंजर वाली साइड में दी हुई होती तो ये भी काफ़ी एक अच्छा फीचर्स होता। तो अब चलते हैं गाड़ी के अंदर, मैं आपको एक बार इसका इंटीरियर दिखा देता हूँ कि कुछ ऐसा है गाड़ी का इंटीरियर। और यहाँ पे आपको इसके डोर पर आपको चारों पावर विंडो का आपको ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको ओ आर वी एम सेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा, इलेक्ट्रिकली आप उसको एडजस्ट कर सकते हो। और यहाँ पे आपको स्पीकर दिया हुआ है और यहाँ आपको ट्विटर मिल जाएंगे। गाड़ी के अंदर टोटली छः स्पीकर है, जिसके अंदर आपको दो ट्विटर मिल जाएंगे और चार आपको स्पीकर मिल जाएंगे। तो दो ट्विटर है जो आपको डोर के ऊपर यहाँ मिल जाएंगे और बाकी आपको जो स्पीकर हैं चार वो आपको नीचे की साइड में डोर पे आपको मिल जाएंगे। तो ये इसका ऐसा इंटीरियर है। और अगर मैं सीट के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे आपको ड्राइवर साइड वाली जो सीट है ये आपको हाइट एडजस्टेबल मिल जाएगी। और इसके अंदर जो हेडरेस्ट है वो सारी सीटों पर हेडरेस्ट को आप एडजस्ट कर सकते हो। और अब चलते हैं गाड़ी के अंदर की तरफ, वहाँ देखते हैं क्या-क्या features इसके अंदर दिए गए हैं। तो अब हम गाड़ी के अंदर आ चुके हैं। यहाँ पे आपको इस साइड में पुश स्टार्ट वाला बटन मिल जाएगा। यहाँ पे आपको लाइट को एडजस्ट करने के लिए भी स्विचेस वगैरह दिए गए हैं। ये इसके एसी वेंट्स हैं जो कि आप इजीली देख सकते हो कि किस टाइप से इसके एसी वेंट्स हैं। और यहाँ पे आपको इसका डी कट में इसका आपको स्टीयरिंग मिल जाएगा जो कि लेदर रैप्ड है। यहाँ पे आपको स्टीयरिंग माउंटेन कंट्रोल मिल जाएंगे जिसके अंदर आप मोड और कॉल काटने का, उठाने का, ये आपको यहाँ पे features वगैरह मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको ये जो कहते हैं क्रूज कंट्रोल मिल जाएगा ऑप्शन, और एम आई डी को एडजस्ट करने के लिए आपको सारे सारे features यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पे लाइट के सारे स्विचेस दिए गए हैं। और अगर मैं इस साइड में बात करूं तो यहाँ पे आपको वाइपर के सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। और एम आई डी के अंदर आप टायर प्रेशर वगैरह, गाड़ी की क्या एवरेज है, वो सब चीज़ें आप देख सकते हो। लाइट के ऑप्शंस हैं वो आप सारे के सारे आप कंट्रोल्स हैं, यहाँ से उसको एडजस्ट कर सकते हो। तो काफ़ी अच्छा इन्होंने एम आई डी वगैरह दिया हुआ है जिसको आप इजीली अपने अकॉर्डिंगली इसको एडजस्ट कर सकते हो, इसकी ब्राइटनेस बढ़ा सकते हो, कम ज़्यादा कर सकते हो, वो सारे ऑप्शंस आपको इसके अंदर मिल जाएंगे। और यहाँ पे आपको नीचे की साइड में आपको इसका जो बोनेट है वो ओपन करने के लिए आपको यहाँ पे स्विच दिया गया है, तो ये आप देख सकते हो। तो गाड़ी के अंदर काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्पेस है। और ये जो बीच वाला जो मैं इसकी बात कर रहा था जो कंसोल है, ये आपको SX Executive में कंपनी आपको प्रोवाइड नहीं करवाती है। इसके अंदर आपको कंपनी अब दो ऑप्शंस देती है। इसके अंदर एक है पच्चीस हज़ार का जिसके अंदर आपको नौ इंच की स्क्रीन मिलेगी, और एक है बाईस हज़ार का जिसके अंदर आपको सात इंच की स्क्रीन मिलेगी। और दोनों के ही अंदर आपको एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। बाकी इसके अंदर आप इजीली यूट्यूब वगैरह आप सब लोग चला सकते हो, प्ले स्टोर से कोई भी ऐप को इंस्टॉल कर सकते हो। तो ये इसके लिए आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, तो जो कि इसकी ऑब्वियस ही बात है, इसकी on-road price के अंदर आपको ऐड हो जाएगा। और यहाँ पे आपको I R V मिल जाएगा, जो कि डे नाइट इसको आप एडजस्ट कर सकते हो। और ये इसका यहाँ पे आपको इसका कूल ग्लव बॉक्स मिल जाएगा, जिसके अंदर काफ़ी अच्छा स्पेस है, जो कि एकदम इसके ग्लव बॉक्स को कूल रखता है। यहाँ पे आपको दो एयर बैग मिल जाएंगे को ड्राइवर वाली साइड में और ड्राइवर वाली साइड में। इस गाड़ी के अंदर SX EXECUTIVE के अंदर दो एयर बैग हैं। और यहाँ पे आपको नीचे की साइड में जो ये ग्रूव दिख रहा है, यहाँ पे आपको एम्बिएंट लाइट मिल जाएगी, जो रात में नाइट में इसके लुक को काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस कर देती है। तो ये इसके काफ़ी ज़्यादा अच्छे features हैं जो कि आप इजीली देख सकते हो। मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। तो इस वजह से प्राइसिंग में फुल जो डिप है वो रहेगा ही रहेगा। लेकिन अगर आप चाहते गाड़ी को काफ़ी ज़्यादा लो प्राइस में अगर आप खरीदते हो तो आपको गुजरात हरियाणा की तरफ आपको जाना है, क्योंकि राजस्थान का रोड टैक्स ज़्यादा है। और अगर मैं बात करूं आपको एसी मिल जाएंगे, यहाँ पे आपको पार्किंग लाइट का ऑप्शन जाएगा, यहाँ पे आपको फॉगर डिफॉगर मिल जाएंगे। और इस साइड में बारह वोल्ट का चार्जिंग मिल जाएगा, यहाँ आपको यूएसबी मिल जाएगी, यहाँ फास्ट चार्जिंग, और यहाँ पे इन्होंने वायरलेस चार्जिंग दिया है। यह बात करूं ये यहाँ पे आपको सिक्स स्पीड गियर मिल जाएगा आपको। रिवर्स के लिए आपको इधर जो स्विच दिया है उस स्विच प्रेस कर आप की साइड में लगाओगे तो यहाँ का कहते हैं पार्किंग आपकी स्टार्ट हुई है। तो और पीछे में कैमरा दिया हुआ है। और अगर मैं बात तो यहाँ पे आप दो कप वगैरह मिल जाएंगे, ये हैंड रेस्ट मिल जाए, ये इसका आर्म रेस्ट है जो कि आप देखो काफ़ी ज़्यादा अच्छा इसका आर्म है। ये Hyundai आपको प्रोवाइड कराती है, काफ़ी अच्छा मटेरियल है इसका। तो ये इसका आर्म रेस्ट है। तो कुल मिला के काफ़ी अच्छी जो इसकी स्पेसिंग है वो की गई है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो इस जगह पे आपको मिरर मिल जाएगा इस जगह पे, और यहाँ पे आपको ये लैंप वगैरह के ऑप्शंस वगैरह मिल जाएंगे आपको, जो कि आप नाइट में अपने अकॉर्डिंगली इसको एडजस्ट कर सकते हो। और ये वाला जो स्विच है ये sunroof के लिए दिया हुआ है, इसके बारे में अभी आपको मैं दिखाऊंगा। और ये है यहाँ पे आप अपना गॉगल वगैरह रख सकते हो। इधर की साइड में अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ टिकट होल्ड मिल जाएगा, यहाँ कोई मिरर दिया गया है। और अगर मैं इसको करूं तो यहाँ इसको अगर पुश करें तो आपकी जो है वो ओपन हो जाए और panoramic sunroof अंदर, तो उसके लिए सबसे गाड़ी को करना ज़रूरी है। तो अब हमने गाड़ी को स्टार्ट कर दिया है और अब हम इसकी sunroof अगर ओपन करना चाहें तो ये इसकी है जो कि अब हो चुकी है, देख सकते हो। और ये sunroof इसकी panoramic है जो कि कंप्लीट ओपन हो चुकी है और ये एकदम पीछे तक आती है, तो काफ़ी ज़्यादा इसकी sunroof है इसकी। तो अब हम बैक साइड में और वहाँ से देखते हैं कि अंदर क्या क्या फीचर गए हैं।
तो ये इसका रियर सीट का प्रोफाइल है जो कि आप इजीली देख सकते हो। यहाँ पे आपको पावर विंडो का स्विच मिल जाएगा, यहाँ पे आपको नीचे बॉटल होल्डर मिल जाएगा। तो ये कुछ ऐसा है इसका रियर प्रोफाइल और काफ़ी अच्छी स्पेस है गाड़ी के अंदर। अगर आप अपने ड्राइवर साइड वाली जो सीट है उसको कंप्लीट पीछे भी कर लोगे तो भी आपको मतलब ऐसा है कि काफ़ी अच्छा स्पेस है जो पीछे मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको जो इसकी हेडरेस्ट है ये भी आपको एडजस्टेबल मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको कुशन प्रोवाइड करवाया गया है और आप देख सकते हो कि अभी भी गाड़ी के अंदर जो पॉलीथीन है इसकी ये बिल्कुल भी हटाई भी नहीं है, गाड़ी एकदम ब्रांड न्यू है, 15-16 दिन पुरानी। तो ये इसका रियर सीट का प्रोफाइल है। और यहाँ पे जो इसकी जो सीट है ये 60-40 स्प्लिट सीट है। अगर आप boot space बढ़ाना चाहते हो तो आप इसका boot space भी बढ़ा सकते हो इजीली। और अब चलते हैं गाड़ी के अंदर पीछे, फिर मैं आपको बताता हूँ। तो अब हम गाड़ी के अंदर आ चुके हैं। तो यहाँ पीछे भी आप इस साइड में निको लैम्प का ऑप्शन दिया गया है, जो कि अगर पीछे की साइड में अगर आप लैम्प जला आप जला सकते हो। मैं इस साइड से आपको दिखा, यहाँ पर ये लाइट का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे आप विंडोज के साथ ऑप्शंस वगैरह दिए गए हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ रियर साइड है। और यहाँ सीटों में मैं करूँ तो यहाँ पे आपको फाइल होल्डर मिल जाएगा। नीचे की साइड में आपको ये एसी के मिल जाएंगे और ये चार्जिंग वगैरह मिल जाएगा। यहाँ पे आप अपना कोई सामान वगैरह रखो क्या। और गाड़ी काफ़ी अच्छी गाड़ी हाइट है, तो आपको हाइट कोई इशू वगैरह नहीं है। और मैं यहाँ बात इस साइड, तो यहाँ आप जो सेंटर के अंदर आपको आर्मरेस्ट वगैरह मिल जाएगा सीटों में, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। और यहाँ पे भी आपको कप होल्डर या बॉटल होल्डर वगैरह आपको इजीली मिल जाएगा आपको। तो ये सारे features हैं जो कि इसके अंदर कंपनी आपको प्रोवाइड वगैरह करवाती है। और आप तो कि अभी इसकी एकदम है। तो होप सो दोस्तों ये वीडियो नेटली आपको पसंद आया दोस्तों, तो प्लीज़ वीडियो को Share एंड Comment करना। और एक बार सन बाहर निकल कर देखते हैं कि कैसा इसका लुक आता है। और पीछे से आ सकते हो कुछ ऐसा गाड़ी का इंटीरियर जो इंफोटेनमेंट साथ में के लुक को काफ़ी ज़्यादा इन्हेर देता है। तो ऐसी का इंटीरियर है। अब एक बार sunroof से निकल के देख कि कैसी दिखती है। तब हम sunroof से एक बार बाहर आ चुके तो कुछ ऐसा इसका प्रोफाइल है। तो आप प्लीज़ इसके sunroof को व्यू का आप एंजॉय कर सकते हो। तो होप सो दोस्तों कोई वीडियो पसंद आया तो वीडियो को Like Share एंड जरूर करना। और चैनल पहली बार आया हो चैनल को Subscribe जरूर दोस्तों। ऐसे और इंटरेस्टिंग आप लोगों के लिए लाता रहूंगा। और अगर अब मैं बात करूं इसके प्राइस, तो ये गाड़ी हमने गुजरात से परचेज की है। तो ये गाड़ी ऑन रोड हमको पड़ी है 1470 की। और अगर हम इसको राजस्थान से परचेज करते तो ऑब्वियसली 1 लाख से ऊपर इसका और जो बजट है वो बढ़ जाता इसका। तो इसीलिए गुजरात के अंदर टैक्स कम लगता है। तो ऑन रोड हमने ये गुजरात से परचेज़ की है SX executive model black colour, जिसके लिए काफ़ी वेट भी किया हम लोगों ने। तो ये हमको ऑन रोड वहाँ पे पड़ा 1470 का। तो अभी इसके नंबर वगैरह भी नहीं आए हैं, जो कि आप इजीली देख सकते हो।
तो होप सो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करना दोस्तों, और चैनल पर बने रहना। मैं और ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। एंड प्लीज़ अपने भाई के चैनल को सपोर्ट करना ज़्यादा से ज़्यादा। हम लोग कोशिश करते हैं आप लोगों के लिए बेस्ट वीडियोस लाने की, अपने एफर्ट्स लगाते हैं। तो प्लीज़ दोस्तों अपना सपोर्ट, अपना प्यार ज़रूर दिखाना। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए bye, take care and thank you.